नमस्कार, मैं उमा श्रीवास्तव आप सभी का इस चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम बताएँगे नेत्र ज्योति वर्धक उपाय। या जैसा कि जब बच्चे जब पढ़ाई करते हैं तो उनका इस सिर दर्द होने लगता है, या बड़े लोगों का भी सिर बहुत तेज़ दर्द करने लगता है, लगता है जैसे सिर खिंच रहा है, नसें खिंच रही हैं और दबाव पड़ता है, आँखों में बहुत ज़्यादा पढ़ने में दिक्कत होती है। तो आज हम इसी का एक घरेलू नुस्खा बताएँगे जो कि बहुत ही सरल है। आप लोगों को ये करना है कि जैसे कि 100 ग्राम बादाम, 100 ग्राम बड़ी सौंफ और 100 ग्राम मिश्री। मिश्री अगर डेले वाली यानी कि कूजा मिश्री हो तो ज़्यादा उत्तम है, और अगर नहीं भी हो तो सादा मिश्री भी चलेगी। इन तीनों को मिला करके पीस लेंगे। बादाम, मिश्री और सौंफ तीनों की मात्रा जैसे 100-100 ग्राम हमने कर ली और पीस करके इसका चूर्ण बना लेंगे। फिर इसको एक बड़ा चम्मच सुबह एक कप दूध में या एक गिलास दूध के साथ सुबह पिएंगे खाली पेट, और एक चम्मच बड़ा चम्मच ये बादाम मिश्री सौंफ का चूर्ण रात में सोते समय पिएंगे एक कप या एक गिलास दूध की सहायता से। इससे फ़ायदे ये होंगे कि आपके जिसके की चश्मा की चश्मा में लग जाता है, बार बार चश्मा बदलना पड़ता है, सिर में दर्द होता है, या जिसकी याददाश्त मतलब कमज़ोर होने लगती है, और ख़ास तौर से विद्यार्थियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद घरेलू नुस्खा है। इसका आप प्रयोग करिए, आपका चश्मा उतर जाएगा। और इसका प्रयोग अभी हमने पता चला है तो हमने भी शुरू किया है और ये बहुत ही लाभदायक है। इसमें सिर दर्द में राहत मिलेगी, आराम मिलेगी। नमस्कार। मेरा उपाय अगर आप सबको पसंद आया तो मेरे इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।